भक्तजनों, जय माता दी। वट सावित्री व्रत कथा। यह व्रत ज्येष्ठ मास में अमावस्या के दिन किया जाता है। इस को सौभाग्यवती स्त्रियाँ अपने पति की दीर्घायु के लिए रखती हैं। व्रत कथा। प्राचीन समय की बात है, एक अश्वपति नाम के राजा थे। उनके कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति के लिए उन्होंने बहुत से उपाय किए, यज्ञ हवन इत्यादि किए, यज्ञ हवन यज्ञ हवन इत्यादि किए। तब उन्हें एक अलौकिक कन्या की प्राप्ति हुई, जिसका नाम उन्होंने सावित्री रखा। कन्या दिन प्रतिदिन बड़ी होने लगी और विवाह के योग्य हो गई। तब राजा ने एक दिन सावित्री से कहा कि बेटी, अब तुम विवाह के योग्य हो गई हो। हम चाहते हैं कि तुम अपने लिए स्वयं अपने योग्य वर को ढूंढो। सावित्री पिता की आज्ञा मानकर मंत्रियों के साथ अपने लिए योग्य वर की खोज में निकल गई। तब वह वर ढूंढते हुए पृथ्वी पर, तीर्थों में, जंगलों में, बस्तियों में अपने लिए वर ढूँढने लगी। तब उन्हें तपोवन में एक युवक मिला, जो अपने अंधे माता पिता के साथ निवास करता था। सावित्री ने उसे ही अपना जीवन साथी चुना और महल में लौट आई। उस समय सावित्री के पिता राजा अश्वपति के साथ देवर्षि नारद जी भी बैठे हुए थे। पिता के पूछने पर सावित्री ने सब कुछ सच सच बता दिया और कहा कि जो युवक अपने अंधे माता पिता के साथ वन में निवास कर रहा है, जिसका नाम सत्यवान है, मैंने उसे ही अपना पति चुन लिया है। देवर्षि नारद जी यह बात सुनकर चौंक उठे और बोले कि सावित्री से वर के चुनाव में भूल हो गई है। तब राजा अश्वपति बोले कि देवर्षि, सत्यवान में कौन सा ऐसा अवगुण है? तब देवर्षि नारद जी ने बताया कि सत्यवान के पिता को शत्रुओं से हार गए हैं और वन में जीवन बिता रहे हैं। सब सबसे बड़ी कमी यह है कि सत्यवान अल्पायु है, जिसमें से उसकी उम्र के केवल एक वर्ष शेष हैं। तब सावित्री के पिता ने बहुत समझाया, लेकिन सावित्री ने कहा कि पिताजी, भारतीय नारी केवल एक बार अपने पति का चुनाव करती है। सावित्री जिद के जिद के आगे उनके पिता की एक न चली और सावित्री तथा सत्यवान का विवाह खूब धूमधाम से हो गया और सावित्री विदा होकर अपने पति के साथ अपने सास ससुर के पास पहुँच गई और पति तथा सास ससुर की सेवा करने लगी और मन ही मन अपने इष्ट देव से अपने।
पति की लंबी उम्र की प्रार्थना भी करने लगी। जब सत्यवान का एक वर्ष पूरा होने वाला था, तब सावित्री तीन दिन पहले से व्रत रखना प्रारंभ कर दिया। जब एक दिन शेष रह गया और सत्यवान लकड़ी काटने जंगल में जाने लगा, तब सावित्री ने कहा कि नाथ, मैं भी आपके साथ चलूँगी। इस तरह सावित्री सत्यवान के साथ लकड़ी काटने में उसके साथ जंगल पहुँच गई। सत्यवान लकड़ी काटने लगा, तब उसके सिर में असहनीय दर्द होने लगा और सावित्री समझ गई कि उसने सत्यवान को लिटा लिया और रोने लगी। इतने में उसे एक आकृति दिखाई दी। तब उसने पूछा कि आप कौन हैं? तब यमराज ने कहा कि मैं यमराज हूँ और सत्यवान के प्राण लेने आया हूँ। तब सावित्री ने कहा कि पृथ्वी लोक पर प्राणियों को लेने तुम्हारे दूत आते हैं, आज आपको कैसे आना पड़ा? तब यमराज ने कहा कि सत्यवान परम पवित्र और चरित्रवान और धर्मात्मा है, इसलिए मुझे आना पड़ा। अब यमराज सत्यवान के प्राणों को लेकर जाने लगे तो सावित्री भी पीछे पीछे चलने लगी। तब यमराज ने कहा कि सावित्री, तुम मेरे पीछे पीछे क्यों आ रही हो? तब सावित्री ने कहा कि जहाँ मेरे पति जाएँगे वहीं पर मैं भी जाऊँगी। यमराज ने बहुत समझाया पर सावित्री नहीं लौटी। तब यमराज ने उसके पति प्रेम को देखकर कहा कि सावित्री, तुम कोई वरदान मांग लो और लौट जाओ। यमराज के बहुत कहने पर सावित्री ने अपने अंधे सास ससुर की आँखें मांग ली। तब यमराज ने कहा कि तथास्तु और आगे चलने लगे। लेकिन सावित्री फिर भी नहीं लौटी और पीछे पीछे चलने लगी। तब यमराज ने कहा कि सावित्री लौट जाओ, पर सावित्री नहीं लौटी। तब यमराज ने एक और वर मांगने को कहा तो सावित्री ने अपने सास ससुर का खोया हुआ राज्य वापस मांगा कि तभी सावित्री फिर भी सावित्री नहीं लौटी। तो यमराज ने कहा कि अच्छा सावित्री, एक और वर मांग लो और लौट जाओ। तब सावित्री ने अपने पिता के लिए सौ पुत्र मांगे। तब यमराज ने तथास्तु कहा, पर सावित्री फिर भी नहीं लौटी और पीछे पीछे चलने लगी। यमराज ने सावित्री को बहुत समझाया, पर सावित्री नहीं लौटी। तो यमराज ने कहा कि सावित्री, तुम अपने पति के प्राणों के अलावा कुछ भी वरदान मांग लो और लौट जाओ। तब सावित्री ने वरदान मांगा कि सत्यवान के द्वारा उसके सौ पुत्र हो जाएँ। तब यमराज ने कहा तथास्तु।
और आगे चलने लगे, लेकिन सावित्री फिर भी नहीं लौटी और पीछे पीछे चलने लगी। तब यमराज बोले कि सावित्री, मैंने तुम्हें इतने सारे मनवांछित वरदान दे दिए, अब तुम लौट जाओ। तब सावित्री बोली कि प्रभु, आपने मुझे सत्यवान से सौ पुत्र होने का वरदान दिया है, तो बिना सत्यवान के मेरे सौ यशस्वी पुत्र कैसे होंगे? तब यमराज कुछ सोच में पड़ गए और बोले कि सावित्री, मैं तुम्हारे पतिव्रत धर्म से अत्यंत ही प्रसन्न हूँ और सत्यवान के प्राण छोड़ रहा हूँ और तुम्हें यह आशीर्वाद देता हूँ कि तुम्हारी यह कहानी युगों युगों तक अमर रहेगी। सावित्री वहाँ पहुँची जहाँ वह सत्यवान को छोड़ आई थी। उसने देखा कि सत्यवान के प्राण लौट आए हैं। तब वह घर वापस लौट आए और देखा कि उसके सास ससुर की आंखें वापस आ चुकी हैं और खोया हुआ राज्य भी मिल चुका है। भक्तजनों, आप सभी को हमारी यह कथा कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय माता दी।